नमस्कार प्यारे किसान साथियों, Desi Jamidar यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो किसान साथियों, आज के वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे कि खेत में बिना पैसा लगाए अच्छा न्यूट्रिशन आप कैसे बना सकते हैं, कैसे आप अपनी ज़मीन को उपजाऊ बना सकते हैं बिना कोई न्यूट्रिशन या केमिकल डाले। खेती में सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत पड़ती है वो पड़ती है न्यूट्रिशन की। मतलब अपनी ज़मीन को उपजाऊ बनाने के लिए हमें बहुत सारी चीज़ें जो है डालनी पड़ती हैं, जैसे यूरिया, डीएपी। लेकिन आज मैं आपको जो तरीका बताऊंगा वो आपकी ज़मीन को इतना उपजाऊ बना देगा कि अगर आप कोई भी फसल उसके अंदर लगाएंगे तो आपको दो से तीन गुना तक पैदावार आसानी से मिलेगी, वो भी बिना कोई पैसा खर्च किए। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो घंटे का निशान इसको दबा लें ताकि आने वाले हर वीडियो का आप लोगों को पता चल सके। तो दोस्तों, जब आपकी ज़मीन खाली होती है, जैसे अभी क्या है, मेरी बाकी की जो जगह है वो मेरी एंगेज्ड है, तो ये मेरी जो एकड़ है ये पूरी, ये पूरी मेरे पास खाली थी। तो मैंने इसको क्या किया, पूरा खाली छोड़ा, इसके अंदर अलग अलग प्रकार के जो है वो घास वगैरह उगे। तो अभी ये घास अपनी पीक पे है, अभी जो है बारिश की वजह से इसके अंदर नमी भी पूरी बरकरार है। और अब हम इसके अंदर जैसे ही ज़मीन ये निराई गुड़ाई के लायक हो जाएगी, हम इसको पहले रोटावेटर से इसको पूरा छोटे-छोटे पीसीज में, मतलब इसको पीस देंगे मिट्टी के साथ में। उसके बाद में हम इसको डीप कल्टीवेट करेंगे और फिर वेस्ट डिकम्पोजर के साथ में इसके अंदर पानी छोड़ देंगे। तो जब हम इसको कटाई वगैरह करेंगे, कुछ दिन बाद ये सूख जाएगा सारा। जितना भी घास है, कम से कम भी पंद्रह प्रकार का जो घास है इसके अंदर है, जिसके अंदर हर घास के अंदर अलग न्यूट्रिशन रहता है। जब हम उस, उसको डिकम्पोज करते हैं तो, तो हम क्या करेंगे, इसको मिट्टी के साथ में मिक्स करके और छोड़ देंगे, क्योंकि अब की फसल हमें इसके अंदर लेनी नहीं है। तो हम इसको डिकम्पोज करने के लिए इसके अंदर गो कृपा अमृतम चलाएंगे पानी के साथ में, इसकी अच्छे से निराई गुड़ाई करके घास को मिट्टी के साथ मिक्स करके। उससे क्या होगा, ये सारा घास गल सड़ के एक अच्छे न्यूट्रिशन का काम करेगा और आपकी ज़मीन को उपजाऊ बना देगा। अगली बार जब आप इसके अंदर कोई भी फसल लगाएंगे, उसके आप रिजल्ट्स देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। मैं अपनी जो ज़मीन है उसको हर बार सर्कुलेट करता हूँ। एक बार मान लो एक साल तक मैंने इसके अंदर फसल ली, फिर इसको छः महीने के लिए छोड़ते हैं ताकि इसके अंदर कार्बन की वैल्यू बन जाए, मिट्टी की जो उपजाऊ क्षमता है वो दोबारा से बनकर तैयार हो जाए। तो फसल का चक्रण करने का मेन रीज़न यही था जो हमारे पुराने बुजुर्ग करते थे। एक बार बाजरा लगाते थे, एक बार दूसरी चीज़ लगाते थे, क्योंकि लगातार एक फसल लगाने से जो है वो एकड़ की जो ज़मीन है उसके अंदर से हमारा एक ही प्रकार का जो न्यूट्रिशन है वो ख़त्म हो जाता है और ज़मीन की उपजाऊ शक्ति कम हो जाती है। तो अपनी ज़मीन की अगर आप उपजाऊ शक्ति को बरकरार रखना चाहते हैं, तो ये पूरा प्रोसेस आप फॉलो करके एक बार रिजल्ट्स जो हैं वो ज़रूर देखें। तो दोस्तों ये था वीडियो के आप अपने खेत को कैसे उपजाऊ बना सकते हैं और कैसे आप बिना खर्च किए उसके अंदर से अच्छी पैदावार ले सकते हैं। तो ये तरीका मैं लगभग अपनी सारी ज़मीन जो बागवानी से मेरी अलग है उसके अंदर अपनाता हूँ, ताकि मेरी ज़मीन की उपजाऊ शक्ति है वो बनी रहे। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, अगर आपका कोई सुझाव है इसके ऊपर तो आप हमारे साथ साझा कर सकते हैं, या कोई किसान भाई कोई एडवांस खेती कर रहा है कोई, तो वो भी अपना वीडियो या फिर जो डिटेल्स हैं वो हमें बता सकते हैं, ताकि सही जानकारी हम हमारे किसान भाइयों तक लेके जाएं और उनको नई टेक्नोलॉजी, नई चीज़ों से अवगत करवाएं, ताकि कम पैसे में अच्छी उपज जो है वो हमारे किसान भाई ले सकें। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही, जल्द मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।